दोस्तों नमस्कार। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान एलन बोर्डर ने WTC Final से पहले Australiateam के कोई भी वार्म अप मैच न खेलने पर आश्चर्य जाहिर किया है। उनका कहना है कि ये फैसला जो है बहुत नुकसानदायक साबित हो सकता है। तो ये कहना है एलन बोर्डर का। और 7 जून से ओवल के मैदान पर डब्ल्यूटीसी यानी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला होना है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया। तो अब यहाँ पर क्योंकि बेकहम जो है बेकनहम एक जगह है, वहां पर वो प्रैक्टिस करेगी ऑस्ट्रेलिया की टीम, और team india भी वार्म अप मैच नहीं खेल रही है इस बार कोई भी। और इससे पहले हम आपको याद दिला दें कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में भी ऑस्ट्रेलिया की टीम ने कोई भी प्रैक्टिस मैच नहीं खेला था, जहां उसे एक के मुकाबले दो मैचों से हार का सामना करना पड़ा था। एलन बोर्डर कहते हैं कि जल्दी जाकर जरूर खेलें, प्रैक्टिस मैच खेलें, वहां वही टीम के लिए उपयोगी रहेगा। और स्टीव स्मिथ और लेबुशेन और मार्कस हैरिस, ये तीन खिलाड़ी हैं जो काउंटी cricket खेल रहे हैं, जिसका उन्हें निश्चित तौर पर फायदा मिलेगा। और भारत की ओर से चेतेश्वर पुजारा जो है काउंटी cricket के मैचेस खेलते रहे हैं हाल में, और भारत के ज्यादातर खिलाड़ी आईपीएल में व्यस्त रहे हैं। तो अब ब्रिस्बेन में एक Australiateam का कैंप लग चुका है और अब आगे की रणनीति पर विचार किया जाएगा और टीम जल्दी ही यानी अगले हफ्ते ही रवाना हो जाएगी इंग्लैंड के दौरे के लिए, जहां उसे भारत से खेलना है डब्ल्यूटीसी का फाइनल। एलन बोर्डर की बातों से आप कितना इत्तेफाक रखते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।